अपने बैर्स के गुजर जाने के बाद रूबी और उसका ब्रेदर या अपने नेबर के बास रहने के लिए चले जाते हैं पर नेबर का इन बच्चों को लेकर कुछ अलगी प्लान था हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको The Glass Door एक होलिवड मिस्टरी मुवी एक्स्प्लेंट करने वाला हूँ इसके ट्विस्ट एंड टरंस आपको हमेश आपकी सीट के एच पर रखेंगे तो अंदग इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा अगर आपको वीडियो अच लगता है तो प्लीज इस लाइक और कमेंट ज़रूर कर दीजिए अब बिना किसी देरी के एक्स्प्लेशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हम अमारी मेन कैरेक्टर रूबी को अपने फ्रेंट्स के साथ देखते है आज उसके प्रेंट्स बाहर गए थे तो वो भी अपने फ्रेंट्स के साथ मुवी देखने के लिए चली गई थी अगली सोबह उसके प्रेंट्स इस पर डिसकर्स करते है रूबी एक्च्वाल में बहुत ही लेट घर पर आई थी जो गलत था एक दिन रूबी के प्रेंट्स के वेडिंग अनिवरसरी थी तो मोके का फाइदा उठा कर रूबी अपने फ्रेंट्स के साथ एंजाय करने के लिए चली जाती है जब वो वापस घर पर आई तो घर पर पुलीस थे पुलीस उसे कहते है तुम्हारी मदर फादर का एक्सिडन्ट हो चुका है वो बेचारी टूट गई थी वही उपर चक कर आकर नीचे गिर जाती है इसके बाद डारेक्ली हमें रूबी के पैरंट्स का फ्यूनरल दिखाय जाता है यहाँ और उसके नेवर्स थे मिस्ट और मिस्स ग्लास उन्होंने रूबी के पैरंट्स के लिए बहुत अच्छी बाते कही है फ्यूनरल खतम हो जाने के बाद रूबी का मामा उसके पास आया अपर रूबी ने पूरी लाइफ में कभी भी उसे देखा नहीं था मामा रूबी से गहता है कि अगर तुम्हें किसी भी चीज के जरूरत पड़े तुम्हें तुम्हें हेल्प करने के लिए रेडी हूँ रूबी उसे गहते तुम इतने साल कहा थे मदर और तुम ने अपनी रिलेशनशिप को मिंटन नहीं रखा था उसका मामा उसे समझाता है कभी कभी ब्रदर और सिस्टर में चीज हो सकती है मैंने हमेशा सोचा था कि जब मुझे टाइम मिलेगा तो तुम सब के पास में आऊँगा तुम्हारे साथ टाइम स्पेंट करूँगा पर एक कभी मिला ही नहीं आज उसे पच्टा हुआ है तो फ्यूचर में रूबी के लिए कुछ करना चाहता है रूबी भी इसके लिए हा कहती है इसके बाद रूबी के घर पर उसका लाया है वो गहता है तुम्हारी मदर के एक इंशोरंस था फादर के पैसे थे तो इस वज़े से पूरी लाइफ में तुम्हें कुछ भी करने की जरूरत नहीं पड़ेगी अब तक रूबी एक टीनेजर है तुसे पैरन्स की जरूरत पड़ेगी तुसे के पैरन्स की विल क्या को रड़ी उसके नेवर उनका खैल रखने वाले है नेवर यहाँ पर पोचे जिनका नाम में टेरी और उनकी वाइफ का नाम एरिन टेरी रूबी को सहारा देता है टेरी को लग रहा था कि रूबी अगर अपनी लाइफ निव शहर में स्टार्ट करे तो यह बहुत अच्छा होगा तो इस वज़े से सारे मिलकर मालोगों में शिफ्ट हो जाते है यहाँ पर इनका एक बड़ा सहाउस था रूबी और उसके ब्रेदर को उन्होंने एकी कमरा दिया रूबी को यह बात अच्छी नहीं लगती पर टेरी ने कहा कि यह टेंपरररी है तो मैं सेबरेट रूम मिल जाएगा टेरी और उसकी वाइब जो खाना खाते हैं यह बच्छों को अच्छा नहीं लगता तो इस वज़े से आज रात उन्होंने पीजा ओरडर कर लिया रात में रूबी को नीन नहीं आ रही थी तो सुमिंग करने के लिए वो बाहर गई पर उससे लग रहा था कि कोई उस पर नज़र रख रहा है तो इस वाज़े से वो वहाँ से चली जाती है अगली दिन वो अपनी न्यूज स्कूल में गई प्रिवे स्कूल में जितना फ्रेडम बच्चों को मिलता था उतना फ्रेडम यहां नहीं मिल पाता पर फिर भी वो अड़्जस करती है वो जब घर आई तो एरिन ने उसके लिए क्लोज लाये थे उसके ब्रदर के लिए विडियो गेम्स तो यह दोनों बहुत खुश थे रात में एरिन अपने फ्रेंड से स्कूल कितनी घटिया है इसके बारे में बात कर रही थी यह बात एरिन ने सुन ली वो उस पर गुसा हो जाती है और कहती है तुम्हें अगर यहाँ पर फ्रेंड्स बनाने तो अपना एडिटूर चेंज करना पड़ेगा रूबी कोई बात अच्छे नहीं लग थी कि एरिन उसका फोन कॉल सुन रही थी रात में भी किस तरीके से उसके पैरन्स का एक्सिडन्ट हुआ होगा इसके उसे सपने आते है एक रात तीन बजे वो सुमिंग कर रही थी तो टेरी उसके पास आ जाता है वो उसे गलत नजरों से देख रहा था उसने उसे फिर से इस तरीके से रात में सुमिंग करने से मना कर दिया रूबी की स्कूल में ड्राइविंग का क्लास था इसमें एक्सिडन्ट कैसे होते है इसकी वीडियो उने दिखाई जा रही थी इस बात से रूबी डिस्टरब हो गए उसका रात में खाना खाते हो मन नहीं लगता तो वहाँ से उठकर वो चली गए एरिन उसके पास आई वो कहती है क्या तुमें कुछ तकलीफ है रूबी नहीं कहा कि मुझे ज़रा बिमार लग रहा है तो एरिन अब रूम में जाकर बहुत सारी दवाईयों में से एक मेडिसन उसे दे देती है रूबी वंडर करती है कि इतनी सारे पिल्स क्या काम किया आज रात रूबी को बेहोशी की तरह नीन दाई फिर से बीच रात में उठ कही थी तो उसने नोटिस किया टेरी और उसकी वाईफ है दोनों जगड रहे टेरी भी रूबी को नीचे देख लेता है अगली दिन रूबी ने इस न्यू स्कूल में फ्रेंड्स बनने की कोशिश की पर उसके कोई भी फ्रेंड्स बननी रहे आज रात टेरी उसके पास आया और कहता है कि मेरी होल्यूड में एक पार्टी है या तु मेरे साथ चलोगी रूबी उसे मना करने की कोशिश करती है पर टेरी मानता नहीं जब ये दोनों वहाँ पर जा रहे थे तो टेरी ने अपना माइंड चेंज कर लिया रूबी को एक जगा पर डिनर करने के लिए लेकर आता है उसने उसे समझाया कि कर रात तुमने जो भी देखा ये हजबन वाइफ में जगड़े तो चलते ही रहते है कभी-कभी एरिन के साथ रहना ये लूनली हो सकता है फिर से घर वापस आते वक टेरी बहुत ही फास गाड़ी चला रहा था रूबी उसे स्लो करने के लिए दिया तो रोक लेता है वो उसके बहुत ही पास आ गया था रूबी डर गई तो अपना माइंड चेंज करकर सिर्फ उसका सीड वेल्ट वो लगा देता है घर आने पर रूबी नोटिस करती है कि एरिन खुद को सिरिंज लगा रही थी यह सब बाते रूबी को बहुत गलत लगी तो डारेक लेब ने सीटे में आकर लॉयर से वो बात करती है लॉयर को लगता है कि शायद रूबी को कुछ मिस अंदेस्टेंड ने हुए उसने रूबी को समझाने की कोशिश की कि अगर टेरी के साथ तुम नहीं रह पाए तो तुम्हें गवर्मेंट की अलग-अलग फैमिलीज में जाना पड़ेगा जो तुमारे लिए सही नहीं होगा जो हेल्प रूबी को चाहिए थी यह नहीं मिल पाती है पर फिर भी लॉयर कुछ करने वाला था रूबी के जाते लॉयर टेरी को कॉल करकर सब कुछ बता देता है घर आने पर टेरी और एरी ने उसे बात करते है एरी ने कहा कि मुझे डायबिटीस की बिमारी है कल जब मैं इंजेक्शन लगा रही थी तो डायबिटीस की मेडिसिन ले रही थी रूबी को अभी उन पर बिल्ली हो जाता है नेकसिन में रूबी अपने स्कुल में ड्राइविंग की क्लास ले रही थी यह उसके लिए बहुत ही हार्ड था एक दिन वो टेरी से मिलने के लिए उसके ऑफिस में जाती है विजनेस में कभी-कभी इस तरीखी की चीज़े होती रहती है इस बात से तुम डरना मत रात में रूबी ने हमने पैरेंस की डेट की निज़ निकाली उससे पता चलता है कि जब उनकी डेट हुई थी वो BMW चला रहे थे पर उसके पैरेंस के पास तो BMW थी ही नहीं उसने लॉयर को कॉल किया और कहा कि मेरे पैरेंस किसकी कार चला रहे थे इसके बारे में ज़रा information निकालो आज रात रूबी को एक essay complete करना था पर वो वैसे ही सोके टेरी ये चीज नोटिस करता है और रात में उसने पूरा essay लिक डाला सुबा जब रूबी ये नोटिस करती है तो उसे बहुत अच्छा लगता है नेक से नम देखते हैं रूबी को उसके स्कूल में मिलने के लिए उसकी सोशल वरकर आई हुई थी रूबी के लॉयर ने उसे भेजा हुआ था सोशल वरकर को जो पता चला कि रूबी और उसका बदर एकी रूम में रहते हैं तो उसे गलत लगा अब वो इंस्पेक्शन के लिए आने वाली थी इविनिंग में इंस्पेक्शन के लिए जब वो उनके घर पर पहुची तो टेरी ने अल्रेड इनकी रूम अलग-अलग कर दिये थे रूबी का बदर भी टेरी के बारे में बहुत अच्छी अच्छी चीज़े कहता है सोशल वरकर को छोडने के लिए सब लोग जब भार गए तो रूबी ने थ्रैश कैन में नोटिस किया कि उसके कॉलेज का लेटर था टेरी ने रूबी के कॉलेज को कैंसल कर दिया और उसके सारे पैसे फिर से वापस ले लिये थे रूबी को उसके मामा का भी लेटर आया था यह उन्होंने उसे दिखाया ही नहीं यह सब बाते रूबी को बहुत ही सस्पिशेस लगी राब में इमेल से अपने लोगर को कॉन्टेक करने की ओ कोशिश कर दिया पर टेरी ने उसका अकाउंट बन करवा दिया था रूबी नोटिस करती है कि टेरी ज़रा डिस्टरब है और फोन पर बात कर रहा है तो वो नीचे आखे उसकी सारी कनवरिसेशन सुन रही थी टेरी फोन पर बता रहा था कि मैं आपके सारे पैसे वापस कर दूँगा अक्च्वल में मेरा एक बिजनेस पार्टनर था उसने मुझे धोका दिया पर अब मेरे पास बहुत सारे पैसे है मैं थोड़े थोड़े कर कर आपके सारे पैसे दे दूँगा अभी मैं 30,000 डॉलर्स भेज रहू यह वही 30,000 डॉलर्स थे जो रूबी के कॉले से वापस आये थे नयानि कि यो सारे पैसे उसी से लूट रहा है अगली दिन रूबी को उसके लॉयर का स्कुल में कॉल आया उसने कहा कि जो गाड़ी तुमारे पैरन्स चला रहे थे यह अच्छल में टेरी की थी अब रूबी का सारा शक टेरी पर ही था टेरी ने रूबी का जो ऐसे लिखा था यह भी कॉपी कर कर लिखा था यह बाद स्कुल में पकड़ी जाती है इसके पीछे भी टेरी ही था अब रूबी को बता था कि वो डेंजर में है इस घर में वो नहीं रह सकती बीच राज छुपके से जाकर टेरी की गाड़ियों जोरी कर लेती है अपने ब्रदर को उसने उठाया और गाड़ी में बेट गे उसे सही से चलानी आती नहीं थी पर फिर भी वो वहाँ से निकल गई नीचे गाड़ी का आवास सुनकर टेरी भी जग जाता है वो उनका पीछा करने लग गया रूबी को एक च्विक पोस्ट पर पुलिस ने रोक लिया तब ही वहाँ पर टेरी आ गया और इन दोनों को घर लेकर जाता है रूबी टेरी से गयती है तुमने मेरे पैरंस को मार दिया टेरी कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था उनकी एनिवर्सरी थी तो इस वज़े से सिर्फ मैंने एक अच्छी कार उने दे दी थी रूबी अब उसके साथ नहीं रहना चाहती थी वो यहाँ से निकलने की बहुत कोशिश कर दिया पर घर पर आने के बाद एरिन ने उसे सिरिंज लगा कर बेहोश कर दिया अगली दिन टेरी रूबी के बैंक ने गया वहाँ से और भी पैसे वो एटने की कोशिश करता है पर बैंक को पता चल चुका था कि उसने अल्रेडी 30,000 डॉलर्स की चोरी की है वो उसके अकाउंट को ब्लॉक कर देते है इस बात से वो बहुत डिस्टब हो गया एरिन को एक्चॉन में डायविडेस की बिमारी थी ही नहीं वो हमेशा ड्रक्स करती थी और एटर्स वो हस्पिटल से चुराया करती थी ये बात जब हस्पिटल हेड को पता चली तो उसे फायर कर दिया जाता है इस बात को लेकर टेरी और एरिन में जगड़ा हो गया एरिन कहती है हमें इस तरीके से कुछ भी करना ही नहीं चाहिए था यहां में पता चलता है रूबी के पैरंस के एकसिटरंट के पीछे ये दोनों ही थे इरिन को इस बात से बहुत ही गिल्टी लगता है तो इस वज़े से ओ ड्रक्स करती है टेरी को इस बात से थोड़ा भी पच्टावा नहीं है वो कहता है मुझे ओपोर्चुनिटी दिखी और मैंने ओ ले ली एरिन को आज रात भी ड्रक्स की ज़रूर थी तो यही लेने के लिए टेरी भाहा से चला गया गर में उसने ड्रक्स जुनने की कोशिश की तो उसे मिल भी गया एरिन और टेरी जब यंग थे तो उने एक बेटी भी थी इसकी वीडियो देखने लग गए इमोशनल होकर ज़्यादा ड्रक्स वो ले लेती है और वैसे उसकी डेथ हो गए रूबी ने नोटिस किया और वो बहुत ज़्यादा डर जाती है टेरी घर पर वापस है तो उसे बहुत बुरा लगता है रूबी नीचे जाकर फोन पर किसी से बात कर रही थी तो इस बात से वो गुसा हो गया रूबी और उसका बरदर यहाँ से भागने की कोशिश करते है पर टेरी ने उसे पकड़ कर बेस्मेंट में डाल दिया वेस्मेंट से इन्होंने निकलने की कोशिश की एक वेंट था जहां से निकल सकते थे टेरी घर से बाहर जाने वाला था पर वो अपना माइंड चेंज कर लेता है और घर में आकर ड्रिंक करकर सो जाता है स्लोली स्लोली ये दोनों घर से बाहर आगे टेरी की गाड़ी की चावी लेकर वो भागने वाले थे तभी इनका लॉयर यहाँ पर आ गया वो टेरी से कहता है कि तुमने सब कुछ बरबाद कर दिया है बैंग ने भी तुमें ब्लॉक कर दिया है मुझे लगता है कि यहाँ पर कुछ ना कुछ तो गडबर जल रही है यह दोनों बात ही कर रहे थे तब टेरी से पैसे वसुलने के लिए गैंगस्टर वहाँ पर भोच जाते है एक्चुली रूबी ने उन्हें कॉल कर दिया था कहा था कि टेरी यहाँ से भगने वाला है जल्दी से यहाँ पर भोच जाओ वो अब टेरी को मालते है पर उसने कहा कि यह लॉयर मेरा बिजनेस पार्टनर है इसे ने सारे बैसे चुराए हुए थे लॉयर इस बात से डर जाता है कहता है इस बात से मेरा कोई भी लेना देना नहीं वेहाँ से जाना चाहता था पर गैंक्स्टर ने उसे मार डाला अवे गुंडे मिलकर टेरी को लेकर जा रहे थे रूबी ने अल्रेडी टेरी की गाड़ी की ब्रेक्स निकाल लिये थे इनकी गाड़ी आउट ओफ कंट्रोल हो गए और रोड पर इनका एक्सिडन्ट हो गया रूबी और टेरी रस्ते से जा रहे थे तो एक पुलिस उन्हें हेल्प करता है आगी चलकर पुलिस ने देखा कि यहाँ पर एक्सिडन्ट हुआ है वो नीचे जाकर देखता है तो टेरी अब भी जिन्दा था उसने पुलिस को ही मार डाला पुलिस की गन लेकर वो उपर आ गया वो रूबी को देखकर मारने वाला था रूबी डर गे जल्दी से ड्राइविंग सीट पर आ जाती है उसने गाड़ी से टेरी को कुचल दिया अब मुवी के लास्स सीन में हम देखते हैं कि रूबी और उसके ब्रेदर के साथ उसका मामा था अब वही उनका खैल रखने वाला है इसके साथ ये मुवी एंड हो जाती है अगर आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इसे लाइक कर दीजएगा मैं बहुत सारी मुवी लेकर आता रहता हूँ तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजए और बेल नोटिवेशन आइकों दाने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नमुई के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिया